नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। इस समय दो जगह जो है टी ट्वेंटी मैच चल रहा है, एक भारत और साउथ अफ्रीका का तीसरा टी ट्वेंटी मैच वाइजैग में खेला जा रहा है और एक यहाँ से हजारों किलोमीटर दूर Trent Bridge में जो है New Zealand और इंग्लैंड के बीच में Test मैच नहीं टी ट्वेंटी मैच खेला जा रहा है। वो इसलिए क्योंकि जिस तरीके से आज बल्लेबाजी हुई है चौथी इनिंग्स में जो इंग्लैंड की टीम कर रही है वो Test मैच की बल्लेबाजी नहीं है, वो टी ट्वेंटी मैच की बल्लेबाजी है, इसलिए हमने आपको टी ट्वेंटी मैच बताया। दो सौ निन्यानवे रन का टारगेट मिला इंग्लैंड को मुकाबला जीतने के लिए और इसके बाद इंग्लैंड की टीम ने जिस तरीके से बल्लेबाजी की है, जिस तरीके से Jonny bairstow और बेन स्टोक्स ने बल्लेबाजी की है, भैया पूरी दुनिया सलाम कर रही है। वो लाइफ टाइम में एक ही बार बल्लेबाजी उस तरीके से कोई खिलाड़ी कर पाता है या दूसरी बार कर पाता है, लेकिन ऐसी बल्लेबाजी इतिहास रचती है और आज के मुकाबले में बिल्कुल कुछ ऐसा ही हुआ है। Jonny bairstow आउट हो गए, लेकिन आउट होने से पहले उन्होंने इतिहास रचा। सतहत्तर गेंदों पर जो है Jonny bairstow ने शतक ठोका है, Test मैच में शतक ठोका है और वो इंग्लैंड के लिए Test मैच में सबसे तेज शतक ठोकने वाले दूसरे बल्लेबाज बन गए हैं। दरअसल में इंग्लैंड की टीम बल्लेबाजी करने के लिए उतरी तो खराब शुरुआत रही। एलेक्स लीस चौवालीस रन बनाकर आउट हुए, जबकि जैक क्रॉली जो है वो खाता नहीं खोल पाए। इसके बाद जो रूट जो है तीन रन बनाकर आउट हुए, ओली पोप भी अठारह रन बनाकर आउट हुए। चार बल्लेबाज आपके आउट हो चुके थे और इसके बाद उतरते हैं बेन स्टोक्स और Jonny bairstow. Jonny bairstow एकदम जॉनी सिंस की तरह बल्लेबाजी की है, बल्लेबाजी की है। Jonny bairstow ने बयानवे गेंदों में एक सौ छत्तीस रन की पारी खेली, चौदह चौके और सात गगनचुंबी उन्होंने छक्के लगाए हैं। स्ट्राइक रेट एक सौ अड़तालीस का रहा, जो कि टी ट्वेंटी मैच में रहता है। आज उन्होंने Test मैच में इस तरीके की बल्लेबाजी की है। और बेन स्टोक्स जो है, जब तक मैं आपको वीडियो बना के बता रहा हूं तब तक का बेन स्टोक्स पचास रन जो है वो अपनी बल्लेबाजी में जोड़ चुके हैं, जिसमें तीन छक्के हैं और आठ चौके जो है बेन स्टोक्स ने लगाए हैं। तो मुकाबला जो है इंग्लैंड अब जीतने के कगार पर ही है और इतिहास रचने के कगार पर है, क्योंकि आपने पांचवें दिन जो है दो सौ निन्यानवे रन का टारगेट का पीछा किया है। मुझे तो डर लग रहा है कि हम लोग जो है, मतलब इंडियन टीम अब जाएगी पांचवा Test मैच खेलने के लिए इंग्लैंड, तो इस तरीके से अगर बल्लेबाजी हुई तो भारत की खैर नहीं, लेकिन हम लोग भी कम नहीं है। आज तारीफ करनी पड़ेगी Jonny bairstow की, जिस तरीके से आज उन्होंने चौथी इनिंग्स में ऐसी बल्लेबाजी की है। चौथी पारी में दोस्त इस तरीके से बल्लेबाजी नहीं होती है। Jonny bairstow आज अलग ही लेवल पर उन्होंने बल्लेबाजी की है और ये नया Test युग है इंग्लैंड का, क्योंकि ब्रेंडन मैकलम कोच बने हैं और उन्होंने साफ तौर पे बता दिया है कि भाई हमें अटैकिंग खेलना है और यही ब्रांड ऑफ क्रिकेट अगर इंग्लैंड खेलता रहा तो वो दिन दूर नहीं है जब इंग्लैंड Test में भी नंबर वन बन, Test में भी नंबर वन टीम बन जाएगी। हालांकि ये शुरुआत है, पिछला लॉर्ड्स में मुकाबला जीता और Trent Bridge में जो है ये जो दूसरा मुकाबला खेला गया है, यहाँ भी इंग्लैंड ने लगभग में बाजी मार ही ली, मार ही ली है। चौदह रन की जरूरत है जीतने के लिए और जब तक आप हमें देख पा रहे होंगे तब तक इंग्लैंड जो है मुकाबला जीत चुका होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। धन्यवाद।